rashtriyalokdal के अध्यक्ष jayantchaudhary meerut के जाहिदपुर पहुंचे हैं पीड़ित पार्षद से मिलने। सर, आज मुलाकात की आपने पार्षद जो आशीष चौधरी हैं उनसे, किस तरीके से इस पूरे मामले को आप लोग डील कर रहे हैं, कैसे देख रहे हैं?
जी। देखिए, जब किसी भी व्यक्ति पे इस तरह का अटैक होता है तो वो सहम जाता है, कितना ही बहादुर क्यों ना हो, फिर वो सोचता है कि मुझे क्यों इस तरह से पीटा गया। और ये एक साधारण व्यक्ति नहीं है, एक पार्षद चुने गए हैं, चुनाव लड़ा है, चुनाव लड़ना भी भाई हिम्मत वाले लोग ही चुनाव लड़ते हैं। अपने आप को बिल्कुल एक तरह से जनता के आगे, जनता के विश्वास पे उनको, आ, उनके आगे न्यौछावर करना पड़ता है, समर्पण भाव के साथ काम करना पड़ता है। और इस तरह से एक सदन की कार्रवाई में मैंने तो कभी देखी नहीं इस तरह की तस्वीरें, विधायक मुक्के मार रहे हैं ऐसे। तो ये ताकत उनको किसने दी, विधायकों को, मंत्रियों को ये छूट किसने दी उनको कि बदतमीजी करें लोगों के साथ?
सर, विधायक मंत्री आपने कहा कि मुक्के मार रहे हैं, वीडियो सबने देखे हैं और मुकदमा जो है वो दर्ज हो रहा है अज्ञात के खिलाफ।
वही तो बात, अब ये तय करना सरकार को है जो लॉ एंड ऑर्डर पे बड़े-बड़े दावे करते हैं कि विधायक और मंत्री का मुक्का और जनता को की न्याय की मांग, कौन सी चीज़ भारी पड़ेगी?
जो आशीष चौधरी हैं उनके ऊपर दबाव है, परिवार
योगी जी अपने विधायक और मंत्री के मुक्के को ज़्यादा असरदार मानते हैं या जनता के न्याय संगत मांग को समझते हैं? मैं तो ये सवाल पूछता हूँ।
सर, जो पार्षद हैं उनका कहना है कि परिवार के ऊपर दबाव, इसलिए दूसरी तहरीर दी, अज्ञात में तहरीर ली गई।
अब आप इनको क्यों उलझा रहे हो ना, क्यों इन्होंने अपनी बात कह दी? ये तहरीर दें या ना दें, जनता खुद गवाही है। इन्हें तहरीर देने की क्या जरूरत है जब वीडियो वायरल है? प्रशासन को लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना है, पब्लिक ऑर्डर मेंटेन करना है, सरकारी और प्रशासनिक काम में जो लोग दखल दे रहे हैं, चाहे वो सरकार में शामिल हों, विधायक हों, मंत्री हों, उनके खिलाफ भी तो मुकदमा लिखा जा सकता है। अगर वीडियो एविडेंस कुछ कह रहा है तो ये तहरीर दें या ना दें, पुलिस क्यों नहीं कार्रवाई कर सकते?
सर, आगे की कार्रवाई में, आगे के एक्शन में आप लोग कैसे खड़े हैं इनके साथ?
पूरी तरह समाज के साथ हैं, जैसे भी होगा। धन्यवाद।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो jayantchaudhary आरएलडी के सुप्रीमो यहाँ पहुँचे थे, जो पीड़ित पार्षद हैं उनसे मिलने। इन पार्षदों की पिटाई की गई थी मेरठ नगर निगम की बोर्ड बैठक में और इनकी पिटाई करने वाले मंत्री, एमएलसी और bjp के और कई सारे पार्षद थे। ये जो पार्षद आशीष चौधरी इनकी तरफ से अज्ञात में मुकदमा दर्ज किया है पुलिस ने, लेकिन अब वो खुद भी कह रहे हैं कि उनसे तहरीर बदलवाई गई, उनके परिवार के ऊपर दबाव बनाया गया, उनके पिता को डराया धमकाया गया, उनके पिता ने अपनी पीड़ा व्यक्त की आशीष चौधरी से, जिसके बाद उन्होंने तहरीर बदली, मगर मुकदमा जो है वो किसी ज्ञात के खिलाफ नहीं, अज्ञात में दर्ज हुआ है, जबकि पीटने वाले bjp के नेता थे। कैमरा सहयोगी सानू के साथ मैं नरेंद्र, Bharat Samachar, मेरठ।